अगर ये वाई, ये वाई है ना, ये क्यों हमें मिल जाए तो हमारी लाइफ में क्या चेंज आएगा। तैयार हैं आप? एक छोटी सी स्टोरी सुनेंगे और फिर अपन निष्कर्ष निकालेंगे कि आखिर ये क्यों जो है वो क्यों इतना इंपॉर्टेंट है। शुरू करते हैं अपन। ये समझ लीजिए कि फॉरेन की बात है, किसी फॉरेन कंट्री की। यस, एक यंग लड़का, 17-18 साल का बॉय, फुटबॉल खेलता था, है ना। फॉरेन में फुटबॉल बहुत फेमस है, तो वो फुटबॉल खेलता था। ठीक है सर, वहां पर क्लब्स होते हैं फुटबॉल के, उसने भी एक क्लब ज्वाइन कर लिया और डेली प्रैक्टिस करने जाता था वो किसकी, फुटबॉल खेलने की। रेगुलर काम था, रोज जाता था, प्रैक्टिस करता था, है ना। बट वो फुटबॉल का एक एवरेज खिलाड़ी था, he was an average player of football. ठीक, फिर क्या हुआ, उनके उस शहर में एक टूर्नामेंट हुआ, एक प्रतियोगिता आयोजित हुई सारे क्लब्स के बीच में, जितने भी क्लब थे वहां उन सब क्लब्स के बीच में एक टूर्नामेंट हुआ। उसके क्लब ने ही पार्टिसिपेट किया। जब पहला मैच था उसके क्लब का, तो वो मैच खेलने आया, पर चूंकि वो एक एवरेज प्लेयर था तो कोच ने उसे खिलाने से मना कर दिया। वो आपने देखा होगा ना, फुटबॉल में वो बेंच पर लोग बैठे होते हैं, तो वो भी वहां बेंच पर बैठा रहा, पूरा मैच हुआ, उसके क्लब ने मैच जीता भी और वो फिर घर चला गया। उसके बाद वो लगभग 8-10 दिन वापस नहीं आया। 8-10 दिन में वो टूर्नामेंट आगे बढ़ता रहा और उसका क्लब फाइनल में पहुंच गया। अब वो फाइनल मैच के पहले वापस आता है और अपने कोच से ये रिक्वेस्ट करता है कि sir I want to play today, sir आज मैं खेलना चाहता हूं। Then coach said, what is this? First thing is that this is a final match. Second, आप कई दिनों से प्रैक्टिस पर नहीं आए हैं और आप एक एवरेज प्लेयर हैं फुटबॉल के, I can't allow you, मैं आपको अलाउ नहीं कर सकता हूं। Then वो एकदम गिड़गिड़ाने लगा, उसने वो कोच, कोच के पैर पकड़ लिए, sir I want to play today, sir please, sir please allow me, sir, sir I want to play today. He was started crying, वो रोने लगा। Then coach को लगा यार ये कैसा बिहेव कर रहा है। जब वो कुछ ज्यादा ही रिक्वेस्ट करने लगा तब कोच ने कहा कि ओके ठीक है, football is a game of 90 minute, है ना, फुटबॉल 90 मिनट तक चलने वाला गेम है, उसमें बीच में प्लेयर्स बदल सकते हैं, ठीक। तो कोच ने कहा मैं आपको 10 मिनट दूंगा खेलने के लिए। He was happily ready, बोले ठीक है सर मैं 10 मिनट खेल लूंगा, है ना। अब मैच शुरू होता है। अब देखिए मैच चल रहा है, है ना, और उस चलते हुए मैच में वो बेंच पर बैठा हुआ है, उसका क्लब खेल रहा है, अगली टीम भी खेल रही है। मैच स्टार्ट होता है, फर्स्ट मिनट, है ना, first minute, second minute, third minute, fourth minute, match चलता चला जा रहा है। Tenth minute, fifteenth minute, around twenty second minute एक गोल हो जाता है। अब स्कोर हो गया उसका क्लब 0, अनदर क्लब 1। मैच अभी भी चल रहा है, 25 मिनट, 30 मिनट, 40 मिनट।
मैच कंटिन्यूसली चल रहा है, 45 मिनट हाफ टाइम, स्कोर 0-1, है ना। वो बंदा, वो प्लेयर अभी भी बेंच पर बैठा हुआ है, वो ग्राउंड में नहीं है। और मैच आगे बढ़ता गया, है ना, स्कोर में यहां लिख देता हूं फिर से आपके लिए 0-1। अब मैच चल रहा है, 45 के बाद 46 मिनट, 47, 48, 50, 55, अराउंड 58 मिनट फिर से गोल हो गया। अब स्कोर हो गया है उसका क्लब 0, अनदर क्लब 2। 60 मिनट, 61st मिनट, 62, 65, 70 मिनट। जब आखिरी के 15-20 मिनट बचे हैं तब वो खड़ा होता है और अपने कोच के पास जाता है कि सर यू प्रॉमिस्ड मी, आपने कहा था कि आप मुझे खिलाएंगे। तो कोच वैसे ही मैच हार रहे थे, है ना, उनका दिमाग वैसे ही टेंशन में, बोले हाँ हाँ ठीक है जा। अराउंड सेवेंटी फिफ्थ मिनट वो बच्चा, वो प्लेयर ग्राउंड में आता है, है ना, फुटबॉल खेलने के लिए। और उसके बाद वो जो फुटबॉल खेलना शुरू करता है तो पेले से लेके तो मैराडोना से लेके रोनाल्डो रिवाल्डो तक फैंटास्टिक फुटबॉल खेलता है, उनके जैसी एकदम स्टार प्लेयर की तरह फुटबॉल खेलता है। अराउंड सेवेंटी एट्थ मिनट एक गोल होता है, अब स्कोर हो गया है 1 और अनदर क्लब 2। फिर मैच आगे चल रहा है, 79, 80, 81, 82nd मिनट में वो फिर एक गोल कर देता है। Now the score is 2-2, दोनों टीमें बराबरी पर आ गई हैं। टाइम 82 मिनट्स, 83, 84, 85, मैच चल रहा है, टसल इज देयर, 86, 87th मिनट में एक और गोल होता है एंड नाउ इट्स 3-2, 88, 89 एंड फाइनल विजिल। आपने देखा होगा ना फुटबॉल में वो कैसा सेलिब्रेट करते हैं, ये जश्न शुरू हो गया क्योंकि वो हारा हुआ मैच जीत गए थे। वो एक के ऊपर कूद गए, किसी ने शर्ट निकाल दी, एकदम सेलिब्रेशन वाज गोइंग ऑन। पर कोच एक कोने में खड़े होकर सोच रहे थे कि आज आखिर ऐसा क्या हुआ, ये लड़का इतनी अच्छी फुटबॉल नहीं खेल सकता है, मैं पिछले 10 साल से इसे जानता हूं और मैं पिछले 25 साल से कोच हूं, लेकिन ये इतनी अच्छी फुटबॉल नहीं खेल सकता, ये एक एवरेज प्लेयर है फुटबॉल का। ठीक है, उसने उस चीज को भूला, उस लड़के को बुलाया, गले लगाया, कंग्रेचुलेशन किया, बहुत बधाई दी, लेकिन एक प्रश्न पूछा कि ये बताओ कि आज हुआ क्या। तब उस बच्चे ने कहा कि सर आज पहली बार मेरे पिता मुझे फुटबॉल खेलता देख रहे थे। उसने कहा हाँ वेरी गुड, कहाँ है आपके पिता? तो फिर वो बच्चा बोलता है सर एक्चुअली मेरे पिता की 8 दिन पहले डेथ हो गई। देन ही सेड व्हाट, अभी तो तुम कह रहे थे कि मेरे पिता पहली बार मुझे फुटबॉल खेलता देख रहे हैं और अब बोल रहे हो कि उनकी 8 दिन पहले डेथ हो गई, हाउ इट्स पॉसिबल?
तब वो बच्चा बोलता है, सर मेरे पिता ब्लाइंड थे और उनका सपना था कि वो मुझे फुटबॉल खेलता देखे। सर आज ऊपर से वो मुझे फुटबॉल खेलता पहली बार देख रहे थे। तो सर वो जो पंद्रह मिनट मैंने फुटबॉल खेला है वो फुटबॉल नहीं खेला, मैंने उनके सपनों को जिया है। सर मैंने फुटबॉल नहीं खेली, मैंने अपने पापा के सपने को जिया है, इसलिए मैं इतना अच्छा खेल पाया। सी, इस स्टोरी से हम समझने की कोशिश करते हैं कि उन पंद्रह मिनटों के लिए क्या बदला था उस बच्चे के लिए। सिर्फ फुटबॉल खेलने का रीजन। क्या बदला था? फुटबॉल खेलने का रीजन, वाई बदल गया था। मतलब उन पंद्रह मिनटों के लिए उसके पास फुटबॉल खेलने का बहुत सॉलिड रीजन था, इसलिए वो अनस्टॉपेबल हो गया, इसलिए वो एकदम हीरोइक परफॉर्मेंस दे गया, एकदम स्टार प्लेयर की तरह खेल गया। क्या हमारे पास अपने जीवन में किसी भी काम को करने का बहुत सॉलिड रीजन है? क्या वाई हमारे पास बहुत सॉलिड है? यकीन मानिए, यदि आपके पास ये वाई बहुत सॉलिड होगा, बहुत स्ट्रांग होगा, तो आप कोई भी काम कर जाएंगे।